Shani Jayanti का पर्व जो है वो धूमधाम से मनाया जाएगा। और Shani Jayanti के दिन सभी राशि वाले क्या करें, सभी लोग क्या करें कि इस दिन पवित्र नदी में अगर आप स्नान करते हैं तो कहते हैं कि Shanidev बहुत प्रसन्न होते हैं। और ऐसा शास्त्रों में लिखा गया है कि पवित्र नदी में स्नान करने से Shani अमावस्या के दिन हमें कष्टों से छुटकारा मिलता है। जाने अनजाने में आपसे कोई गलत कार्य हुआ है तो उसमें भी आपको बड़ी राहत Shanidev देते हैं, Shanidev प्रसन्न हो जाते हैं। अगर आपके घर के आसपास गंगा, यमुना, गोदावरी या कोई सी भी नदी है, अलकनंदा, तो वहां स्नान जरूर करें इस दिन, तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और आप Shanidev के कष्टों से मुक्ति पा जाएंगे। इस दिन दान दक्षिणा का बड़ा महत्व है। क्या दान किसको करना है, कैसे करना है, ये विस्तार से आगे आपको बताएंगे।
तो आइए फटाफट से अब Mayank Sharma जी से यही जानना चाहेंगे कि राशि अनुसार क्या कुछ आप Shani Jayanti के मौके पर Shani से जुड़े उपाय करने आपके लिए ज़रूरी हो, हो जाता है। राशि अनुसार मयंक जी फटाफट से मैं आपसे भी जानना चाहूँगी। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की, इनके लिए आपकी बात क्या है?
देखिए, मेष राशि वालों के Shani बहुत अच्छे चल रहे हैं और इस समय गोचर में तो कहना चाहिए कि आपका बेस्ट पीरियड चल रहा है। Shanidev कुंभ राशि में एकादश भाव में है। 29 मार्च 2025 से साढ़े सात ही आ जाएगी, तो तब तक आपको कोई विशेष उपाय करने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
Shani का गोचर आपके लिए बहुत लाभकारी है। अगर आपकी कुंडली में Shani उच्च के हैं या योग कारक हैं तो नीलम धारण कर सकते हैं। और Shanidev को प्रसन्न करने के लिए इस Shani Jayanti पर आप Shani के बीज मंत्र ओम शन शनिश्चराय नमः का जाप करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। अगर मेष राशि वालों आपकी कुंडली में Shanidev नीच के हैं तो शनिवार के दिन संध्याकालीन में एक कटोरी सरसों का तेल और 5 बादाम चढ़ा करें।
चलिए, वृषभ पे भी Shani की दशा नहीं है, तो ऐसे में इनके लिए क्या उपाय है?
वृषभ राशि वालों के दशम भाव में Shani बहुत अच्छी स्थिति में है, तो आपके लिए भी कोई दान दक्षिणा की कोई जरूरत नहीं है। आप इस दिन Shani Jayanti वाले दिन पवित्र नदी में स्नान करें और Shanidev की आराधना करें, बीज मंत्र Shanidev का जाप करेंगे तो आपको विशेष लाभ मिलेगा।
जी। मिथुन राशि पिछले साल ही Shani की ढैया से मुक्त हो पाई है, मुक्त हुई है, तो इनके लिए क्या है?
मिथुन राशि वालों को अभी कुछ उपाय करने पड़ेंगे क्योंकि आने वाले समय में 29 जून को Shanidev वक्री होंगे तो थोड़ी सी परेशानी बढ़ेगी।
हम्म। जी।
तो मिथुन राशि वाले क्या करें, शनिवार के दिन संध्याकालीन में 1.25 किलो साबुत उड़द लेकर Shanidev को चढ़ा दीजिए और इस Shani Jayanti पर गरीब व्यक्ति को खाना खिलाएं, चाहे एक हो, चाहे 5 गरीब व्यक्ति हो या 11 हो, अपनी श्रद्धा अनुसार अगर आप उनको खाना खिलाते हैं तो आने वाले समय में Shanidev के कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी।
कर्क बीते एक साल से Shani की ढैया में है मयंक जी, तो इनके लिए आप क्या उपाय बताएंगे?
देखिए, कर्क राशि वालों को काफी परेशानी चल रही है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी, काम कारोबार में उतार चढ़ाव। इनके लिए विशेष उपाय है कि शनिवार के दिन संध्याकालीन में पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाकर वहां हनुमान चालीसा पढ़िए, Shani चालीसा पढ़ें और गरीब व्यक्ति को एक शर्ट दान कर दें आप, यानी कि काले रंग की शर्ट दान करें।
जी।
और अगर आप किसी ऐसे इलाके में रहते हैं देश विदेश में जहाँ ठंड पड़ती है तो आप ब्लैंकेट भी डोनेट कर सकते हैं और गरीब व्यक्तियों को खाना खिलाएं, दान दक्षिणा दें।
हम्म। चलिए आगे बढ़ते हुए बात करेंगे अब सिंह राशि की।
सिंह राशि वालों के लिए समय बहुत उत्तम है। तो सिंह राशि वालों के लिए शनिवार के दिन आप क्या करें, नदी में तो स्नान करें, अगर ये नहीं संभव है तो आप क्या करें, सुबह प्रातः काल में सूर्य उदय से पहले ये उपाय आप कर लें कि सूर्योदय से पहले आप Shanidev की आराधना करें घर में बैठकर, और साथ ही साथ Shani चालीसा का पाठ करेंगे तो आपको मानसिक तनाव से काम कारोबार में जो परेशानी आ रही है छुटकारा मिल जाएगा।
कन्या के लिए,
कन्या राशि वाले बहते जल में शनिवार के दिन संध्याकालीन में काले कपड़े में बांधकर सवा किलो साबुत उड़द और पांच बादाम की गिरी ये दान कर देंगे तो उनको कष्टों से मुक्ति मिलेगी।
चलिए तुला राशि,
तुला राशि वालों के लिए कहते हैं कविता जी, तुला में Shani उच्च के होते हैं, तो हम अक्सर बोलते हैं कि तुला लगन आपका है भाई, तुला राशि है, Shani योग कारक है, तो Shani का दान मत करें, क्योंकि Shani का दान करने से क्या है कि प्रोस्पेरिटी चली जाएगी।
योग कारक बन जाते हैं। अच्छा,
तो अगर आपकी कुंडली में तुला राशि वालों, तुला लगन वालों Shanidev उच्च के हैं, Shanidev मकर कुंभ में है, मिथुन राशि में है, वृषभ राशि में है, कन्या राशि में बैठे हैं, तो दान मत कीजिए। Shanidev को खुश कीजिए। आप नीलम पहन सकते हैं, आप Shanidev की आराधना कर सकते हैं, Shani चालीसा का पाठ करेंगे इस दिन तो विशेष आपको लाभ मिलेगा।
आगे बढ़ते बात करेंगे अब वृश्चिक राशि की।
वृश्चिक राशि वाले इस समय बड़े जबरदस्त ढैया से गुजर रहे हैं, तो शनिवार के दिन आपको क्या करना है, शनिवार के दिन आपको गरीब व्यक्तियों को एक पैंट शर्ट का कपड़ा दें या आप उनको कोई ब्लैंकेट दें तो विशेष लाभ मिलेगा।
हम्म।
और साथ साथ गरीब व्यक्तियों को खाना खिलाएं, सवा किलो काले तिल का दान मंदिर में कर दें संध्याकालीन में तो विशेष लाभ मिलेगा। इस दिन लोहा कदापि मत खरीदें, सरसों का तेल, Shani से संबंधित कोई भी चीज दान करनी है इस दिन मत खरीदें।
धनु राशि,
धनु राशि वालों के लिए वर्तमान में Shanidev बहुत अच्छा कर रहे हैं, इनको विशेष लाभ मिलेगा।
हम्म।
तो फिर भी आपको शनिवार के दिन क्या करना चाहिए, देखिए अगर कोई भी परेशानी आ रही है <clears throat> स्वास्थ्य संबंधी या कोई भी दिक्कत है, तो शनिवार के दिन आपको क्या करना है, लोहे का दान करना है। आप लोहा दान कर सकते हैं, कैंची का दान किसी सलून में आप भेंट कर सकते हैं, या कोयले का दान करें शनिवार के दिन तो विशेष लाभ मिलेगा।
मकर,
मकर राशि वालों के लिए साढ़े साती इस समय चल रही है और Shanidev अंतिम पड़ाव पर है, चरणों में है इस समय Shanidev पैर में है आपके, तो यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधी परेशानी थोड़ी सी दे सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखें। शनिवार के दिन संध्याकालीन में सवा लीटर सरसों का तेल और ग्यारह बादाम की गिरी Shanidev को चढ़ाइए तो कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी।
कुंभ राशि,
ये वो राशि है कविता जी जो ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा परेशान है, क्योंकि Shanidev बिल्कुल बिल्कुल तो बहुत ही ज्यादा इनका कष्टकारी समय है।
Shani इन्हीं की राशि में बैठे हैं, ऊपर से पहले चरण की आपकी साढ़े साती से गुजर रहे हैं।
दूसरा चरण चल रहा है साढ़े साती का, क्योंकि Shanidev कहते हैं ना जब जिसकी राशि में आते हैं तो उसको कष्ट ज्यादा देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आपको क्या करना है, आपको शनिवार के दिन पाँच व्यक्ति या ग्यारह व्यक्तियों को श्रद्धा अनुसार खाना खिलाइए, दान दक्षिणा दीजिए और इस दिन 11 लीटर या सवा लीटर सरसों के तेल का दान करके Shanidev को चढ़ा दीजिए।
जी।
11 बादाम या सवा किलो बादाम अपनी श्रद्धा अनुसार Shanidev को चढ़ाइए। मैं चाहूँगा इस दिन कुंभ राशि वाले इस दिन Shanidev का व्रत भी करें और शाम को व्रत खोलने के पश्चात, Shanidev की आराधना करने के पश्चात, Shanidev की आरती करने के पश्चात साबुत उड़द की दाल का सेवन करें। इससे Shanidev प्रसन्न होएं और आपको कष्टों से छुटकारा मिले।
मीन राशि।
ये भी बड़ी जबरदस्त परेशान राशि है इस समय, क्योंकि लगन में राहु और बारहवें भाव में Shani है, तो काफी दिक्कतें मीन राशि वालों के जीवन में चल रही है। खर्च बहुत ज्यादा है, काम कारोबार में उतार चढ़ाव है। आपको शनिवार के दिन क्या करना है दर्शकों, कि गरीब व्यक्ति को आपको कोई ना कोई वस्त्र भेंट करने हैं। ध्यान रखें काले रंग का हो, अपनी सामर्थ्य अनुसार उनको कोई शर्ट, कोई पैंट, कोई जैकेट, कोई कंबल, कोई स्वेटर, जहां भी जिस तरह का माहौल है, जिस तरह की ठंड है, सर्दी है, जैसा भी माहौल है, उस तरीके से आप उनको कपड़ा दान करें। लेकिन ध्यान रखिए वो काले रंग का ही होना चाहिए, उसमें और कोई रंग नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल।
और साथ ही साथ आपको Shani देव का व्रत करना चाहिए इस दिन और सवा लीटर सरसों के तेल का दान करें तो निश्चित रूप से आपको शुभ फलों की वृद्धि होगी।
बिल्कुल, तो देखिए Shani का जन्मोत्सव है, Shani Jayanti एक बहुत बड़ा मौका है आपके हाथ में Shani महाराज को प्रसन्न करने का और Shani की कृपा पाने का।
एक चीज और बताना चाहूंगा कि शनिवार के दिन Shani Jayanti पर या कभी भी कोई भी शनिवार पड़ता है तो बहुत से लोग कभी कभी ये गलती करते हैं।
जी।
उनको मैं आज ये समझाना चाहता हूँ कि ये गलती कदापि ना करें। Shani Jayanti वाले दिन आपको भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, अंडा नॉन वेज नहीं खाना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए इस दिन, झूठ नहीं बोलना चाहिए।
जी।
इस दिन गरीब व्यक्तियों की आलोचना भी मत करें, इवन किसी की भी आलोचना मत करें, किसी को मत सताएं। और अगर आपका Shani खराब है तो ये विशेषकर हर शनिवार पर यह बात लागू हो जाती है कि हर शनिवार के दिन आपको ये काम करना है। शनिवार के दिन आपने लोहा नहीं खरीदना है, सरसों का तेल, काले उड़द, काले चने और तिल ये खरीद कर नहीं लाने हैं। लोग क्या गलती करते हैं, उस दिन खरीदेंगे और फिर दान करेंगे, उसका कोई फायदा नहीं है।
हम्म।
आप शुक्रवार के दिन खरीद के ले आइए और शनिवार के दिन दान कर दीजिए, ये आपको करना है, तब आपको कष्टों से मुक्ति मिलेगी। शनिवार के दिन अगर कोई भी व्यक्ति आपके द्वार पर दान दक्षिणा लेना है, उसको निराश ना करें। कोई रास्ते में मिल जाए उसको निराश ना करें, जरूर दें अपनी सामर्थ्य अनुसार।
बिल्कुल।
और कोई भी व्यक्ति अगर आपसे सलाह लेता है, आपसे मदद मांगता है, तो शनिवार के दिन उसकी मदद जरूर करें। शनिवार के दिन गरीब व्यक्तियों को खाना खिलाने से, भंडारा करने से काले कपड़े दान करने से Shanidev हमेशा प्रसन्न रहते हैं और उनको सुख समृद्धि और काम कारोबार में बरकत देते हैं। तो इन चीजों का ध्यान रखें आप विशेषकर, तो आपके जीवन में कभी भी Shanidev कोई कष्ट नहीं देंगे। Shanidev की इस अमावस्या पर, ये Shani Jayanti पर, Shani janmotsav पर आप Shanidev को प्रसन्न करें और उनसे आशीर्वाद मांगें।
जी।
आपकी कोई भी मनोकामना है, आप पूजा करने के दौरान अपनी ये मनोकामना Shanidev के सामने रखें तो निश्चित रूप से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। लेकिन एक बार फिर भी कहना चाहूंगा, Shanidev हमेशा ये कहते हैं अपने कर्म सुधारें, अच्छे कर्म करें, तो फिर मैं आपको शुभ फल देने के लिए तैयार बैठा हूं।
और हमेशा याद रखिएगा कि राजा को रंक और रंक को राजा बनाने वाले ही सिर्फ और सिर्फ Shani ही होते हैं।
बिल्कुल।
चलिए इसी के साथ मुझे और मयंक जी को दोनों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।